अक्सर लोग नया फ़ोन तो ख़रीद लेते हैं मेरे भाइयों, लेकिन होता क्या है कि वो नए फ़ोन में एक नया लॉक भी लगाते हैं जो कि उनके पुराने फ़ोन के लॉक से अलग होता है, और इसी गलती से वो उनका फ़ोन अनलॉक नहीं हो पाता जब वो दोबारा उसे ट्राई करते हैं। मैंने ऐसे भी केस देखे हैं, मेरे पास कस्टमर आते हैं ऐसे भी जिनका हैंडसेट सिर्फ एक घंटे का होता है और वो लॉक हो चुका होता है और वो उसे अनलॉक नहीं कर पाते हैं। तो यदि आपका भी कोई फ़ोन है जो कि लॉक हो गया, चाहे वो realme का फ़ोन हो, ओप्पो का फ़ोन हो, वीवो का फ़ोन हो, वन प्लस का फ़ोन हो, और आप उसे अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वीडियो से आप उसे अनलॉक कर पाएंगे। साथ ही साथ आपके लिए एक सरप्राइज़ भी है। यदि इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट से कोई ऐसा कमेंट आपका यदि सेलेक्ट होता है जो कि मुझे पसंद आ जाता है, तो आप इन दोनों को दे, जो देख रहे हैं, realme के एक आपका ये बर्ड है और दूसरा है आपका एम आई का बर्ड। आप, आप में से किन्हीं दो कस्टमर्स को, सॉरी कस्टमर मैं बोल रहा हूँ, दो व्यूवर्स को मैं इन दोनों को मैं दे दूंगा। तो देखिएगा आज की इस वीडियो को। लेकिन एक शर्त है सिर्फ ये कि आपको कमेंट करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना है और आपको ये बताना है कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब क्यों किया। तो आप में से जिनके कमेंट ज़्यादा पसंद आए होंगे मैं उन्हें इन दोनों का गिव अवे कर दूंगा उन, और उनको मैं ये दे दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना एक रुपये लिए, क्योंकि आप हमारे इंपॉर्टेंट व्यूवर्स हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन तभी जब आपका फ़ोन अनलॉक हो जाए, क्योंकि मैं नहीं चाहूँगा कि आप इसके सिर्फ इसके और इसके लालच में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं चाहूँगा कि आपका पहले काम हो जाए, उसके बाद आपका जब क-, जब कमेंट अच्छा आएगा तो ही मैं आपको ये दोनों में से कोई एक आपको दूंगा और किन्हीं दो व्यूवर्स को ये दोनों आपको मिल जाएगा। तो आपको आने वाले दसवें जो वीडियो होगा उस, उस वीडियो में आपको हमारे व्यूवर्स का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब बात करते हैं मेन टॉपिक की, कि आपका ये पास यदि realme का, ओप्पो का, वीवो का, वन प्लस का कोई हैंडसेट है और जिसे आप अनलॉक करना चाह रहे हैं, किसी कारण से वो लॉक हो गया तो कैसे करेंगे। तो इस वीडियो को बस एक ही रिक्वेस्ट होता है मेरा हर वीडियो में कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा स्टेप बाय स्टेप, तो आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर पाएंगे। तो उम्मीद करते हैं और ये मान के चलते हैं कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। जैसा कि जान रहे हैं, यदि आप हमारे पुराने व्यूवर्स हैं तो आपको पता होगा कि मैं मोबाइल के नए नए ट्रिक के बारे में आपको एक, अ, वीडियो दे, आपको देता रहता हूं, जिसमें आप अपने फ़ोन के मास्टर बन सकते हैं, चाहे वो अनलॉकिंग की वीडियो हो या फिर कोई ट्रबल शूट का आपका कोई वीडियो हो। तो आप उससे अपने फ़ोन के जितने भी टेक्निकली नॉलेज है आपको वो मिल जाता है। तो जैसे कि आज की एक नया ट्रिक है कि अपने फ़ोन को कैसे अनलॉक करें जब आपका फ़ोन लॉक हो जाता है। तो इसे आपको सीखने के लिए मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा कि ये फ़ोन जो कि मेरा एक कस्टमर का है वो आपका लॉक हो चुका है और, और आप इसे कैसे अनलॉक करेंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। लाइव आपके आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जहां पे आपको लाइव अनलॉक करके नहीं दिखाते हैं, वो सिर्फ आपको ट्रिक बता देते हैं, लेकिन वो लाइव आपको कभी करके नहीं दिखाते हैं। और इसी का फ़ायदा कुछ फेक यूट्यूबर भी आपका उठाते हैं और आपको फेक बता देते हैं कि अपने फ़ोन को अनलॉक कर लो, अपने फ़ोन में कुछ ये लगा लो, वो लगा लो, बैटरी आपकी मतलब हज़ार सालों तक आपकी ख़त्म नहीं होगी। इस तरह के आपने तो यदि आप पुराने यूट्यूब के दर्शक हैं तो आपको पता होगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ इस सब फ्रॉड से आप थोड़ा सावधान रहिए और उन्हीं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिनसे आपको कुछ काम की चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो उनमें से एक चैनल हमारा भी है, इसे भी आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो अब चलिए अब मेन पॉइंट की बात करते हैं कि ये मेरे हाथ में एक realme का हैंडसेट है और इसे अनलॉक कैसे करना है। ये realme का कोई भी हैंडसेट है, मैं आपको इसका मॉडल नाम नहीं बताऊंगा, वरना वरना आप कहेंगे कि मैंने तो बस स्पेशली उसी realme के हैंडसेट का आपको वीडियो बना के दिया है। मैंने आपको पहले बताया आपके पास Realme, Oppo, Vivo या फिर वन प्लस, इन चारों में कोई भी हो, क्योंकि ये चारों चाइनीज़ हैंडसेट हैं और इन आपको तो पता है कि चाइनीज़ हैंडसेट का सारा जो पैटर्न होता है वो सब एक ही टाइप का होता है। तो चलिए मैं इसी सेम पैटर्न से आपका एक फ़ोन जो कि लाइव मेरे पास realme का, इसे अनलॉक करके दिखाता हूँ। आपको सबसे पहले करना क्या है, करना क्या है कि आपको इसके जो गेस्चर है इसे आपको ऊपर की तरफ करना है जहां आपसे पासवर्ड मांगा जाता है। एक गलती जो अक्सर आप करते हैं वो ये है कि जब आपका फ़ोन में लॉक लग जाता है तो आप यहाँ नया नया पासवर्ड लगा के चेक करते हैं कि शायद मैंने अपना मोबाइल नंबर डाला हो, शायद मैंने अपना डेट ऑफ जो बर्थ है वो डाला हो, या मैंने अपने जो गाड़ी है आपके पास उसका नंबर डाला हो। ये सब आपको गलती करना नहीं है, नया नया पासवर्ड लगाना नहीं है ताकि आपका फ़ोन परमानेंटली लॉक ना हो जाए। क्योंकि अभी जो आपका फ़ोन लॉक है वो बस एक टेम्पोररी लॉक लगा है, लेकिन यदि आप ज़्यादा बार ट्राई करते हैं गलत पासवर्ड तो आपका फ़ोन परमानेंट लॉक हो जाएगा। फिर आपको सर्विस सेंटर ही जाना होगा जहां आपसे दो हज़ार रुपये तक चार्ज कर दी जाती है और आपका फ़ोन मिलेगा तो अनलॉक करके, लेकिन आपका फ़ोन का सारा डाटा भी लॉस आपका हो जाएगा। तो इस तो इस वीडियो में जो मैं ट्रिक बताऊंगा उससे आपके फ़ोन का कोई डाटा भी लॉस नहीं होगा और आपका फ़ोन अनलॉक भी हो जाएगा। अब आपको करना क्या आगे, इस लॉकिंग डिस्प्ले में ही आपको अपने फ़ोन को अनलॉक करने का राज छिपा हुआ है। अब वो जो राज है वो है आपका इमरजेंसी कॉल्स में। यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है इमरजेंसी कॉल, इसे हम क्लिक करेंगे। मैंने क्लिक कर दिया। आपको मैं लाइव करके दिखा रहा हूँ कि अपने फ़ोन को कैसे अनलॉक करेंगे, ध्यान से देखिएगा। मैं यहाँ पे एक ऐसा सीक्रेट कोड डालूंगा जिससे हमारा फ़ोन का जो अनलॉकिंग मोड है वो आपका अवेलेबल हो जाएगा, मतलब वो एक्टिव हो जाएगा। और वो जो कोड है ध्यान से सुनिए, star hash eight double nine hash. तो चलिए हैज भी दबा देते हैं। यदि आपने उस कोड का स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ताकि आप भी ये चीज़ समझ जाएं कि बाद में कि कभी भी आपको क्या कोड डालना है आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़े। अभी आप देख रहे हैं जैसे ही मैंने star hash eight double nine hash दबाया, हमारे फ़ोन में इंजीनियर मोड एक्टिव हो गया। अब यहीं से आपका फ़ोन अनलॉक होगा। इसमें बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आपको सब दबाना नहीं है, दबाना है सिर्फ एक। वो जो आपका ऑप्शन है वो है मैनुअल टेस्ट, जो नंबर फोर पे यहाँ हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए इसे भी क्लिक कर देते हैं बिना देर किए। मैंने क्लिक कर दिया। अब आपका और भी ज़्यादा डीपली आपका ऑप्शन आज देखने को मिलेगा आपको, जहाँ से आप अपने फ़ोन के अनलॉकिंग जो मेथड है वहाँ आपको जाना है। फिलहाल आपको यहाँ पे करना क्या है, सबको पास कर देना है और चले जाना है सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे राइट स्वाइप करते हुए।
जो कि आपका अदर का ऑप्शन होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे अदर का ऑप्शन आ गया है। टोटल यहाँ पे हमें पांच ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन इसमें आपके सिर्फ दो ही काम के हैं आपके फ़ोन को अनलॉक करने के लिए। पहला है आपका की स्टेटस जो नंबर थ्री पे है और दूसरा है मेन बोर्ड वर्सन जो नंबर फोर पे है। अब यहाँ जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन है वो है मेन बोर्ड वर्सन। यहीं पे बहुत सारे लोगों का फ़ोन अनलॉक नहीं हो पाता और बहुत सारे लोगों का अनलॉक हो जाता है, नाइन्टी परसेंट लोगों का तो अनलॉक हो जाता है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ मेन बोर्ड वर्सन दिया हुआ है वी वन पॉइंट वन। यदि आपका सेम यही आपका वर्सन है तो आप इस ट्रिक से तो आराम से इसे आप खोल लेंगे। यदि आपका मेन बोर्ड वर्सन इससे अलग है तो मुझे कमेंट में बताइए कि आपका मेन बोर्ड वर्सन क्या है और अपने हैंडसेट का ये मॉडल नंबर ज़रूर दीजिएगा ताकि मैं आपको एक रिप्लाई दूं जिससे आपका मेन बोर्ड वर्सन भी वन पॉइंट वन हो जाए। और दोस्तों एक बात और, बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं लेकिन होता क्या है ना, जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता कमेंट करने के बाद भी, क्योंकि आप जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे तो ही मैं आपकी हेल्प करता हूँ। ये मेरा शुरू से नियम है, क्योंकि यार देखिए आप पैसे तो मैं आपसे चार्ज करता नहीं, बस एक रिक्वेस्ट होता है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन वो भी आप करते नहीं। तो मैं इसलिए उन लोगों को तो मैं कोई हेल्प करता ही नहीं, कोई रिप्लाई देता नहीं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो चलिए मान के चलते हैं कि आपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को लाइक शेयर कर लिया होगा। तो आगे क्या करना है, अभी फिलहाल आपको देखना है कि यदि आपका मेन बोर्ड वर्सन यदि आपका ये हो चुका है मेरे कमेंट के आने के बाद, तो आपको यहाँ पे सिर्फ एक बार ना तीन सेकंड के लिए आपको होल्ड करना है मेन बोर्ड वर्सन के ऑप्शन को। तो चलिए इसे अभी होल्ड करते हैं तीन सेकंड के लिए, वन टू थ्री। अब इसे छोड़ देंगे। नंबर देखिए आपको याद रखना है चार सेकंड के लिए आपको होल्ड नहीं करना, ना ही दो सेकंड के लिए, पूरा आपको ध्यान रखना है। टाइम देख के आप इसे तीन सेकंड के लिए होल्ड कीजिएगा तो आपका अनलॉकिंग मोड आपका एक्टिव हो जाएगा। अब आगे क्या क्या करना है आपको ध्यान से सुनिए। जैसे ही आपका ये आपका तीन सेकंड के लिए आपने होल्ड कर दिया, आपका अनलॉकिंग मोड जो है वो एक्टिव हो गया है। अब बस आपको सिर्फ दबाना है की स्टेटस पे और आपका फ़ोन का पासवर्ड, पिन, लॉक सब आपका हट जाएगा। लाइव मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। आपने यहाँ देखा कि जितने भी हमारे लॉक थे वो सारे आपके पास हो गए, मतलब अनलॉक हो चुके हैं, सिर्फ एक को छोड़ के जो कि है एस डी सी पी की, जो हमें नॉट सपोर्ट लिखा हुआ दिख रहा है, क्योंकि इस फ़ोन में फिंगरप्रिंट सेंसर मौजूद तो है लेकिन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मौजूद नहीं है, इसलिए यहाँ पे नॉट सपोर्ट दिखा रहा है। यदि इस फ़ोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होता तो यहाँ भी पास दिखाता। तो इसका मतलब आपके face lock, fingerprint, pin, pattern, password आपके सारे हट चुके हैं, लेकिन वो भी सिर्फ एक घंटे के लिए। आपको एक घंटे के बाद अपने फ़ोन को, मतलब एक घंटे के पहले ही आपको एक नया पासवर्ड लगा लेना है कि जिससे आप भूल ना पाएँ। तो अब इसे सिर्फ एक स्टेप बाकी है, इसे चेक करना। चेक करते हैं कि ये प्रोसेस यहाँ काम किया कि नहीं। बैक करेंगे यहाँ से, वन टू और थ्री। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, हमारा फ़ोन अनलॉक हो गया सिर्फ इसी एक ट्रिक से, जो कि बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है। और आप भी इसका इस्तेमाल करके अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं, चाहे वो आपका खुद का फ़ोन हो या फिर किसी पहचान वाले का फ़ोन हो। और यदि आप एक दुकानदार हैं तो आप इस ट्रिक से आराम से घर बैठे पाँच सौ रुपये कमा सकते हैं मिनिमम, वरना पाँच सौ से लेकर दो हज़ार रुपये तक आप भी कमा सकते हैं। तो आप भी इस ट्रिक का फ़ायदा उठा सकते हैं और अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। यदि अभी तक ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बिना देर किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम नए नए ट्रिक के बारे में आपको इस चैनल पर बताते रहते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तो देखते रहिए Review Revealed.